बच्चों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस YouTube चैनल में। तो देखो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो आज हम पढ़ने वाले हैं नागरिक शास्त्र का पार्ट चार, जिसमें हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो देखिएगा यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे नगरीय स्थानीय शासन संस्थाओं के बारे में। जैसे आप लोगों को याद होगा पार्ट तीन में हमने क्या पढ़ा था, तो जो ग्रामीण स्थानीय शासन संस्थाएं थी उनके बारे में हमने पढ़ा था, याद होगा आप लोगों को, जिसमें हमने ग्राम पंचायत, ठीक है, पंचायत समिति, जिला परिषद, ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी। अब इसी का जो दूसरा शाखा है, जैसे मैंने आपको जो स्थानीय शासन संस्थाएं होती है ना, इसकी दो शाखाएं हैं, मैंने आप लोगों को बताया था प्रॉपरली। तो पहली शाखा का तो अध्ययन हम कर चुके हैं, अब हम बात करने वाले हैं हमारी दूसरी शाखा की, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करें, बताइए सब लोग तैयार हो? देखो यहाँ पे हम किसके किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे सबसे पहले नगर पंचायत के बारे में, फिर नगर परिषद के बारे में, और उसके बाद आप लोगों का आ जाएगा प्यारे दोस्तों महानगर पालिका। तो आइए फिर हम शुरू करें। तो देखो यहाँ पे जो महानगर पालिका होती है ना, पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ये नगर क्या है और गांव क्या है। तो गांव मतलब वही जो विलेज आप देखते हो गांव में जिसमें घर रहते हैं, ठीक है, मतलब लोग थोड़ा सा वहां पे बस्तियां कम रहती है। नगर क्या होते हैं, तो गांव से थोड़ा आगे का लेवल है, जैसे गांव धीरे धीरे करके अब नगर बनते हुए जा रहे हैं, ठीक है। देखो नगर कैसे बनते हैं, कोई भी शहर है वो शहर कैसे बना, पहले वो गाँव था और फिर बाद में जाकर के शहर बनता है ना, जब धीरे धीरे करके उनका विकास होता है, वहां पे दुकानें वगैरह लग जाती है, फैक्ट्रीज लग जाती है, तो वो धीरे धीरे शहर में परिवर्तित हो जाता है, समझ रहे हो। तो क्या होता है देखो, जैसे गांव हमारे भारत देश में अगर देखा जाए तो यहाँ पे नगर हमें ज्यादा देखने के लिए मिलते हैं, है ना, जो हमारे गांव थे अब धीरे धीरे करके वो नगर में नगर बनते हैं। फिर उसके बाद देखो गांव से छोटे नगर बनते हैं, फिर छोटे नगर से वो नगर, वो जो नगर है वो नगरों का महानगर में परिवर्तन होता जा रहा है, ठीक है। तो नगरों के आसपास के ग्रामीण क्षेत्र का स्वरूप में भी इसमें हमें परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। अब देखो मैं आप लोगों को ना सबसे पहले तो ये चीज बताऊंगी, फिर उसके बाद हम आगे चलेंगे। सुनो, यहाँ पर हम ये देखते हैं कि जो नगर होते हैं, नगर मतलब गांव से थोड़ा आगे लेवल का मैं बता रही हूँ, जो शहर वगैरह होते हैं, ठीक है। तो उसमें देखिएगा जो नगर है ना, उसमें सुविधाएं और समस्याएं कैसी होती हैं ये हम जरा देख लेते हैं। तो यहाँ पर सारी सुविधाएं हैं, ठीक है, सुविधाएं देखो सुविधाएं यहाँ पर है और जो समस्याएं हैं वो यहाँ पर है। तो सुविधाएं क्या क्या होती हैं देखो प्यारे बच्चों, सबसे पहली सुविधा तो ये होती है कि उद्योग यहाँ पर होते हैं, इंडस्ट्रीज होती हैं और व्यवसाय के अवसर भी होते हैं। आप यहाँ पे कोई भी बिजनेस करोगे प्रॉपरली वो अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा और क्या होता है, बढ़ते सेवा क्षेत्र, सेवा क्षेत्र में भी यहाँ पे बढ़ते मतलब बढ़ोतरी हो रही है। फिर बड़े पैमाने पर रोजगार, रोजगार भी लार्ज स्केल पे दिया जाता है। और यहाँ पे देखो ये सारी सुविधाएं भी उपलब्ध है, मनोरंजन, कला, साहित्य आदि सुविधाएं भी यहाँ पर उपलब्ध होती है, ठीक है। नगरों में यही एक ये सारे फायदे हो जाते हैं, है ना, सब कुछ इजीली एसेसिबल होता है, आपको कुछ भी चाहिए फटाक से जाओगे मार्केट से खरीद के करके लेकर के आ जाओगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं गाँव की बात करूँ, जैसे अभी भी जब हम लोग हमारे गाँव में जाते हैं अभी हमारे गाँव का ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ नहीं है, ठीक है? तो अगर हमें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है ना तो हमें क्या करना होता है, बहुत दूर, ठीक है? मतलब आप सोचो कि पैदल चला जाओ, पाँच मिनट में सामान लेके आ जाओ, जैसे शहर में होता है कि अभी हमें कोई किसी भी चीज़ की ज़रूरत है, हमको कुरकुरे खाने का मन करे या फिर हमें कुछ भी सामान चाहिए, दूध वगैरह चाहिए, हम तुरंत जाते हैं दुकान से खरीद करके दो मिनट के अंदर अंदर, पाँच मिनट के अंदर अंदर लेकर के आ जाते हैं, ठीक है? लेकिन वही जब हम गाँव में रहते हैं ना तो गाँव में मतलब मैं सच्ची बता रही हूँ, हम लोगों को अगर सामान लेना रहता है ना तो हम जब मतलब मान लो कोई मार्केट जा रहा है ना तो पहले ही हम उसको बोल देते हैं कि ये ये सामान लेना, प्रॉपरली याद करके उसको बोलते हैं, क्योंकि बार बार कौन जाएगा, पास में तो दुकान है नहीं, समझ रहे हो कि नहीं? तो गाँव में ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। चलो, और यहाँ पे ये सारी सुविधाएँ होती है। अब देखो यहाँ पर प्रॉब्लम्स क्या क्या है, अब यहाँ पर सुविधाएँ तो आपने देख ली, प्रॉब्लम्स भी तो देखो। तो देखो अपर्याप्त आवास, गाँव में ऐसा नहीं होता, गाँव में आवास के बहुत अच्छे साधन रहते हैं, आराम से रहो कहीं भी रहो, ठीक है। लेकिन इसमें अपर्याप्त आवास होता है, आवास अपर्याप्त होता है। दूसरी चीज, स्थान का अभाव होता है, ठीक है, जो स्थान है उसका भी अभाव होता है। जैसे यहाँ पर अगर हम देखेंगे नगरों के अंदर, ठीक है, तो लोग कहाँ पे रहते हैं, छोटे-छोटे स्लम्स एरिया में रहते हैं ना, चौल वगैरह आप देखते होंगे, ठीक है, तो वो छोटे-छोटे ही तो होते हैं, कहाँ गाँव जैसे बड़े होते हैं क्या? गाँव में देखोगे कितना बड़ा घर होता है, उसमें आवाज की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन शहरों में ऐसा होता है, लोग छोटे से घर में ही अपना पूरा जीवन बिता देते हैं, ठीक है, छोटा सा ही तो घर होता है। अगर देखोगे आप स्लम्स में, झुग्गी झोपड़ियों में, तो ऐसे ही होता है, क्योंकि यहाँ पे स्थान का अभाव है। यातायात जाम हो जाता है, बिल्कुल सही बात है, जो ट्रैफिक है वो काफी ट्रैफिक जाम हमें देखने के लिए मिलता है। और कूड़े के निपटारे की समस्या भी हो जाती है भाई, है ना, जहाँ पे लोग हैं कूड़ा निकलेगा, अब उसके निपटारे की समस्या सरकार के सामने आ जाती है कि अब कैसे निपटारा किया जाए, क्योंकि अगर कूड़े का अच्छे से निपटारा नहीं करेंगे तो इससे बीमारियाँ फैल सकती हैं और अपराध भी बढ़ते जाते हैं, ठीक है। और जो जनसंख्या है वो झुग्गी झोपड़ियों में, मतलब एक झोपड़ी के अंदर बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। तो ये सारी प्रॉब्लम होती है नगरों के अंदर, ठीक है, जो नगर, नगर और महानगर है उसमें ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। ओके, चलिए अब हम यहाँ पे बात करते हैं प्यारे बच्चों नगर पंचायत की। तो चलो 4.1 4.1 नगर पंचायत में क्या होता है, कैसे होता है, बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान से देखिएगा। नगर में रूपांतरण होने की प्रक्रिया जिन गांवों में चलती है वहाँ नगर पंचायत होती है। देखो प्यारे बच्चों, नगर पंचायत कहाँ पर होती है? तो नगर में रूपांतर होने की, रूपांतरण होने की प्रक्रिया जिन गाँवों में चलती है, जैसे गाँव से ही नगर बनेंगे ना, जैसे कोई गाँव है, अब ऐसा मतलब धीरे धीरे करके उसका डेवलपमेंट हो रहा है, अभी कुछ टाइम के बाद, कुछ सालों के बाद वो नगर बन जाएगा, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पे नगर पंचायत होता है, ठीक है। कुछ स्थान हम ऐसे भी देखते हैं जो ना तो पूर्णतः ग्रामीण होते हैं और न ही नगरीय होते हैं, ठीक है, यानी बीच में होते हैं। अभी धीरे धीरे उनका डेवलपमेंट हो रहा है, उनको आप गाँव में भी नहीं काउंट कर सकते, नगर में भी नहीं काउंट कर सकते, तो नगर पंचायत वहाँ की स्थानीय संस्था होती है, ठीक है। नगर पंचायत क्या होती है, वहाँ की स्थानीय संस्था होती है, स्थानीय शासन संस्था होती है। अन्य स्थानीय शासन संस्थाओं के अनुसार नगर पंचायत के भी चुनाव प्रति पाँच वर्ष पे होते हैं, ठीक है, याद कर लेना, आपसे पूछा जाएगा नगर पंचायत के चुनाव कितने वर्ष पे होते हैं, बोलिएगा पाँच वर्ष, ठीक है। और सुनो, जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो अपने में से क्या करते हैं, एक अध्यक्ष और दूसरा उपाध्यक्ष चुनाव, मतलब उपाध्यक्ष चुन लेते हैं, उसका चुनाव कर लेते हैं, ठीक है। <clears throat> चलिए बच्चों, तो समझ में आ गया नगर पंचायत। देखो नगर पंचायत के बारे में आपको एक ही बात याद रखनी है कि आ, इनके जो चुनाव है वो पाँच वर्षों में होते हैं, ठीक है। और ये नगरों में आ, हमें नगर पंचायत देखने के लिए मिलती है। जैसे गाँव में ग्राम पंचायत होती है, वैसे ही जो नगर होते हैं ना वहाँ पे ग्राम पंचायत नगर पंचायत होती है। और ये लोग क्या करते हैं, इनका चुनाव पाँच वर्ष में होता है, फिर अपने से चुने हुए सदस्यों में से वो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष चुन लेते हैं, ठीक है। चलिए अब हम 4.2 की बात करेंगे, चार दशमलव दो, जिसमें हम देखेंगे प्यारे बच्चों नगर पालिका, ठीक है। नगर पालिका के बारे में हम लोग जानेंगे। देखो नगर परिषद, हाँ नगर परिषद बोलो या फिर नगर पालिका, ठीक है चलेगा। तो नगर पालिका के बारे में हम देख लेते हैं। देखिएगा छोटे शहरों के लिए स्थानीय शासन के रूप में नगर पालिका का निर्माण किया जाता है। जो छोटे छोटे सदस्य मतलब जो छोटे छोटे ये होते हैं ना शहर होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए क्या किया जाता है, ये नगर पालिका का निर्माण किया जाता है। नगर पालिका का चुनाव प्रति पाँच वर्ष में होता है, नगर पालिका का भी चुनाव होता है पाँच वर्ष में। और निर्वाचित जो प्रतिनिधि है वो निर्वाचित प्रतिनिधि नगर सेवक के रूप में कार्य करते हैं। वे अपने में से एक को अध्यक्ष रूप, अध्यक्ष के रूप में चुनते हैं। यानी जो निर्वाचित प्रतिनिधि है वो नगर सेवक के रूप में कार्य करते हैं कि हम कौन है, नगर सेवक। आपके यहाँ पे भी नगर है तो उसके नगर सेवक होंगे ना, कहते हैं ना ये नगर सेवक है, तो उनका काम होता है बहुत सारा जो वो करते हैं, ठीक है, लोगों की भलाई के लिए, बराबर। और वो अपने में से ना एक अध्यक्ष भी चुन लेते हैं, ठीक है। फिर नगर पालिका की सभी सभाओं की अध्यक्षता नगर पालिका का अध्यक्ष करता है। नगर पालिका की जो भी सभाएँ हो रही हैं, ठीक है, जो भी मीटिंग्स हो रही हैं, उनकी अध्यक्षता कौन करेगा, मतलब उसमें मेन कौन रहता है, तो जो अध्यक्ष है ना वो मेन रहते हैं। फिर वह नगर पालिका के कार्यों का नियमन करता है, नगर पालिका का कार्य कैसे करना है कैसे नहीं करना है, ये सारी चीजों का ध्यान कौन रखता है, वही अध्यक्ष रखता है, ठीक है। नगर पालिका के आर्थिक व्यवहारों पर भी ध्यान रखता है, ठीक है। और अध्यक्ष की अनुपस्थिति में कौन काम करेगा, वही उपाध्यक्ष करेंगे। ये तो सिंपल है, आप लोगों को याद हो गया होगा। फिर नगर पालिका को कुछ कार्य करने आवश्यक होते हैं जिन्हें अनिवार्य कार्य कहा जाता है। जैसे कि जो नगर पालिका है ना, उनको ये काम तो करना ही है, तो ऐसे कार्य को हम क्या कहते हैं, अनिवार्य कार्य कहते हैं, मतलब इनको करना ही पड़ेगा कुछ भी हो जाए। तो देखिएगा जैसे कि आपको बताऊँ, सार्वजनिक सड़कों पर बिजली की व्यवस्था, जो भी रोड्स हैं उसमें बिजली की व्यवस्था होनी चाहिए, ये ज़िम्मेदारी होती है इनकी, किसकी, नगर पालिका की, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। फिर उसके बाद जल आपूर्ति है ना, पानी की भी व्यवस्था होनी चाहिए। सार्वजनिक स्वच्छता, नगर पालिका की गाड़ी आती है ना सुबह सुबह कचरा लेने, बताना जरा, आती है ना, तो वो उसी में आ जाता है। फिर मल निस्तारण की व्यवस्था और जन्म मृत्यु विवाह का पंजीकरण भी करवाना, कितने लोगों की मृत्यु हुई, कितने लोगों का जन्म हुआ, जन्म प्रमाण पत्र वगैरह वहीं से तो बनता है ना, तो वही है।
इसके अतिरिक्त क्या होता है, इसके अतिरिक्त नगर पालिका लोगों को और अधिक और अधिक सेवा सुविधाएँ देने का कार्य भी करती है, ठीक है, जिसे नगर पालिका के ऐच्छिक कार्य कहा जाता है। मतलब जो नगर पालिका है बस इतने तक ये सीमित नहीं है इसके कार्य, और भी इसके कार्य होते हैं, कुछ ऐच्छिक कार्य होते हैं जो अपने मन से ये करती है। जैसे कि मैं आपको बताऊं, लोगों को अधिक और अधिक भी सेवा सुविधाएं देती है, ठीक है, मतलब कौन देता है, तो जो नगर पालिका है वो देती है। सार्वजनिक सड़कों का परियोजना एवं उनके लिए जगह का अधिग्रहण करना, गंदी बस्तियों में सुधार और क्या है, गंदी बस्तियों में सुधार कार्य, सार्वजनिक बगीचों और उद्यानों का निर्माण करना, पशुओं के लिए सुरक्षित निवास उपलब्ध कराना आदि सभी कार्य नगर पालिका के ऐच्छिक कार्य हैं। देखो प्यारे बच्चों, नगर पालिका के ऐच्छिक कार्य क्या क्या है समझिएगा। आपसे पूछा जाएगा कि नगर पालिका के ऐच्छिक कार्य बताइए। अच्छा, अभी आप सोच रहे होंगे ऐच्छिक कार्य मतलब क्या, ऐच्छिक कार्य वो होता है जो अपनी इच्छा से किया जाए, ठीक है, अनैच्छिक मतलब जो अपनी इच्छा से ना किया जाए। तो देखिएगा क्या करते हैं, सार्वजनिक सड़कों का परियोजन एवं उनके लिए जगह का अधिग्रहण करना, मतलब सार्वजनिक जो सड़कें हैं वो हमें कहाँ पर बनानी है, कैसे बनानी है, उनके लगे उनके लिए प्रॉपरली जो जगह है उसको डिसाइड करते हैं, ठीक है। अगर वो जगह खाली नहीं है तो उसको खाली करवाते हैं। फिर गंदी जो बस्तियां हैं वहां पे सुधार करने की व्यवस्था होती है। फिर सार्वजनिक बगीचों और उद्यानों का निर्माण करना, पशुओं के लिए सुरक्षित निवास उपलब्ध कराना, ये सभी नगर पालिका के ऐच्छिक कार्य हैं, ठीक है। समझ में आया? आओ, क्या तुम जानते हो प्रत्येक नगर पालिका में एक मुख्य अधिकारी होता है। अच्छा, नगर पालिका द्वारा लिए गए निर्णयों का कार्यान कार्यान्वयन करता है, ठीक है, अभी हमने पढ़ा। उसकी सहायता करने के लिए अनेक अधिकारी भी होते हैं। क्या तुम्हें ऐसा अधिकारी बनना अच्छा लगेगा? बताना जरा, अच्छा लगेगा? जैसा भी लगेगा बता देना। स्वास्थ्य अधिकारी बनोगे तो कौन से कार्य करोगे? अगर आपको बना दिया हेल्थ मिनिस्टर, मतलब हेल्थ में अधिकारी, स्वास्थ्य अधिकारी, तो आप क्या क्या करोगे? अब देखो यहाँ पे नगर पालिका के आय के स्रोत, जैसे नगर पालिका इतना काम कर रही है तो उसके पास पैसे रहेंगे तभी तो कर पाएगी ना। तो अब इसके आय के स्रोत स्रोत क्या क्या है देखो, आवास कर, शिक्षा कर, जल कर, बाजार कर और राज्य शासन द्वारा प्राप्त अनुदान, ये सभी इसके आय के स्रोत है। क्या क्या है? आवास कर, जहां आप रहते हैं उसका टैक्स देना पड़ता है कि नहीं देना पड़ता है ना, घर पट्टी वगैरह। फिर यहाँ पे शिक्षा कर हो गया, जल कर हो गया, ठीक है, बाजार कर और राज्य शासन द्वारा भी इनको पैसे दिए जाते हैं। ओके, हम्म, चलिए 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 आगे बढ़े आगे बढ़े, ये पढ़ लेना आप क्या करोगे, ठीक है। नगर पालिका की ओर से आह्वान पत्र अपील, मतलब जैसे देखो नगर पालिका की ओर से आह्वान पत्र, आओ जरा हम इसको देखिए। डेंगू के प्रसार को रोकने के लिए मच्छरों की पैदावार रोकिए, इसके लिए यह करें। देखो जैसे अगर कुछ भी बीमारी वगैरह आती है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम होती है ना, तो नगर पालिका लोगों से अपील करती है कि लोग आपको ये करना चाहिए। जैसे अभी कोरोना में मोदी जी ने क्या क्या किया था, सभी से अपील की थी ना कि आप क्या करो, दो हाथ की दूरी, दो गज की दूरी बना करके रखो, ताकि ये जो कोरोना नाम की बीमारी है ना, इसको हम लोग मात दे पाए, इसको हरा पाए, ठीक है। तो वो उन्होंने क्या किया था, लोगों से अपील की थी, समझ आ रहा है। तो ऐसे ही करके ये नगर पालिका का यहाँ पे अपील आह्वान पत्र दिया गया, अपील दिया गया, पढ़िएगा।
कि डेंगू के प्रसार को रोकने के लिए मच्छरों की पैदावार रोकिए। इसके लिए आप क्या क्या कर सकते हैं? जैसे हमारे मोदी जी भी बताते थे ना कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। अभी कोरोना में वो काढ़ा पीने की बात कर रहे थे तो सब लोगों ने काढ़ा बना करके पीना चालू कर दिया था, ठीक है। तो देखिएगा, पुराने टायर, नारियल की कटोरियाँ, पुराने खाली डिब्बे छज्जे पर या आसपास के जम, आसपास जमा ना होने दे। देखो ये आपके लिए भी यूजफुल है। अगर आप चाहते हो कि मच्छर ना फैले तो क्या क्या करना चाहिए? जैसे पुराने टायर हम कहीं पर भी जमा कर देते हैं, ऐसे कहीं पे भी अपने छत पे अपने आ, मतलब ऊपर ऐसे करके फेंक देंगे, या फिर अपने आसपास ऐसे पड़े रहने देंगे, या फिर जो नारियल की कटोरियाँ होती हैं, ठीक है, या फिर पुराने खाली डिब्बे हैं, कोई गत्ता है, तो उसको हम ऐसे ही कहीं पे भी रख देते हैं। इससे क्या होता है, उसके अंदर मच्छर आ जाते हैं। तो ये ये सारी चीजें जमा ना होने दे। दूसरा, बुखार ना उतरने पर तुरंत वैद्यकीय सहायता ले। अगर किसी को बुखार नहीं उतर रहा है, ठीक है, तो हो सकता है कि वो डेंगू हो, है ना। आप अपने मन से सोचो कि नहीं नहीं ये नॉर्मल बुखार है, ठीक हो जाएगा, ठीक हो जाएगा, पर ये तो ठीक नहीं होगा, इस, इसके कारण लोगों की मृत्यु भी हो सकती है। तो इसीलिए बुखार न उतरने पर तुरंत के तुरंत वैद्यकीय सहायता लेनी चाहिए और परिसर को हमेशा स्वच्छ रखें, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं अगर स्वच्छ रखेंगे तो बीमारियां नहीं आएंगी, क्योंकि मच्छर नहीं आएंगे ना। जब आपके घर के आसपास पानी इकट्ठा होगा उसके अंदर ही तो मच्छर अंडे देते हैं, ठीक है, तो इसीलिए हमें स्वच्छता बना करके रहनी रखनी चाहिए, ठीक है। तो बताओ, इससे समझ में आया ना, इस आह्वान पत्र, इस अपील से आपको आ, मतलब इससे आपने क्या सीखा? सीखा ना कुछ कि हमें आसपास पानी जमा नहीं होने देना है, टायर वायर को इधर उधर नहीं फेंकना है, ठीक है, पुराने खाली डिब्बों गत्तों को ध्यान से आ, उनको फेंक ही देना है, अपने पास से हटा देना, अपने आसपास जमा नहीं होने देना है, ठीक है। चलो बच्चों, हमने नगर पालिका भी देख लिया। अब हम बात करते हैं महानगर पालिका की। तो देखो, बड़े नगरों में नागरिकों को विविध विविध सुविधाएं देने वाली स्थानीय संस्था को महानगर पालिका कहा जाता है। जो महानगर है, जैसे मुंबई जैसा नगर क्या है, महानगर है ना, काफी बड़ा है ना, तो यही महानगर। भारत में सबसे पहले मुंबई में महानगर पालिका की स्थापना की गई थी। देखो ये इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ से बन जाता है कि आपसे पूछा जाएगा कि भारत में सबसे पहले कहाँ पर महानगर के महानगर पालिका की स्थापना की गई थी, तो आप बताएंगे मुंबई में, ठीक है, समझ में आया। तो महानगर जो बड़े बड़े नगर होते हैं, ठीक है, वहां पे ये महाना महानगर पालिका होती है। सबसे पहले मुंबई में महानगर पालिका की स्थापना की गई थी, ओके। हम्म, चलिए आगे बढ़े। शहर की जनसंख्या के अनुपात में आओ आओ पढ़ते हैं। शहर की जनसंख्या के अनुपात में महानगर पालिका में कुल सदस्यों की संख्या निश्चित की जाती है। जैसे अगर मैं यहाँ पे सदस्यों की संख्या की बात करूं तो होता क्या है प्यारे बच्चों, जैसे महानगर पालिका जो है, अब वहां पर जनसंख्या कितनी है उस हिसाब से जो महानगर पालिका के सदस्य है ना, उनकी नियुक्ति की जाएगी, ठीक है, कि महानगर पालिका में कितने सदस्य होने चाहिए, है ना। क्योंकि आप सोचो ना, अभी आपके स्कूल की मैं बात बताऊं, मान लो क्लास के अंदर सौ से भी ज्यादा बच्चे हैं, ठीक है, सौ से भी दो सौ ज्यादा, दो सौ बच्चे हैं, ठीक है। अब आप सोचो कि दो सौ बच्चों की पूरी एक क्लास बना दी, एक टीचर को यहाँ पे खड़ा कर दिया। अब बताओ क्या वो टीचर इतने सारे बच्चों को पढ़ाने में सक्षम होगा? क्योंकि उसकी आवाज़ ही पीछे तक नहीं पहुँच पाएगी। आपने पूरा मतलब बहुत बड़ा क्लास बनवा दिया तो ऐसे तो नहीं चलेगा। आप क्या करोगे? आप डिवाइड करोगे कि चालीस चालीस या फिर पचास पचास बच्चों पे एक टीचर को रखा जाए। तो सेम चीज़ इधर भी है, ठीक है? मतलब जिस हिसाब से जनसंख्या है, उस हिसाब से नगर पालिका के सदस्य भी होंगे, ठीक है? और देखिएगा आगे। क्या है कि महानगर पालिका के चुनाव भी प्रत्येक पाँच वर्ष में होते हैं और निर्वाचित प्रतिनिधि नगर सेवक होते हैं। और जो निर्वाचित प्रतिनिधि है जिनको चुना जाता है वो नगर सेवक होते हैं। वे अपने में से किसी एक को महापौर और उप महापौर चुन लेते हैं। याद रखना इसमें महापौर और उप महापौर, उसमें अध्यक्ष और उपाध्यक्ष था। ठीक है, महापौर को शहर का प्रथम नागरिक कहते हैं और महापौर क्या करते हैं, महानगर पालिका की सभाओं का अध्यक्ष होता है। ठीक है महानगर पालिका की साधारण सभा में महानगर से संबंधित अनेक विषयों पर विचार विमर्श होता है और महानगर के विकास संबंधी विविध महत्वपूर्ण निर्णय यहाँ पर किए जाते हैं। जब इनकी सभा होती है तब क्या करना है, कैसे करना है, क्या नहीं करना है, क्या नहीं करना है, क्या करना है, ये सारी चीजें यहाँ पे डिसाइड की जाती हैं। ठीक है, चलो अब हम आगे थोड़ा बढ़े। महानगर पालिका की समितियाँ, अब इसकी कौन कौन सी समितियाँ हैं, कौन कौन सी कमिटीज हैं, इनके बारे में जान लेते हैं। तो महानगर पालिका का प्रशासन विभिन्न समितियों, मतलब अलग-अलग जो समितियाँ हैं उनके द्वारा चलाया जाता है, जैसे कि शिक्षा समिति होती है, स्वास्थ्य समिति होती है, परिवहन समिति होती है आदि कुछ प्रमुख महत्वपूर्ण समितियाँ होती हैं। ठीक है, और ये होना भी चाहिए। आप सोचो ना, एक ही समिति बना दी और सबको मतलब एक ही समिति को आपने पूरे काम दे दिए, तुमको शिक्षा का भी देखना है, स्वास्थ्य का भी देखना है, हर चीज आपको ही देखना है, तो ऐसे करके हमारा काम बिल्कुल भी नहीं हो पाएगा, है ना। हमारे स्कूल में भी देखो, देखो अगर आपको एग्जाम्पल से समझना है तो स्कूल में देखो प्रॉपरली डिपार्टमेंट होते हैं, है ना, कि ये लोग क्या करेंगे, ये आ, मतलब जैसे आपके टीचर की नियुक्ति जब की जाती है तो ये टीचर हिंदी पढ़ाएँगे, ये इंग्लिश पढ़ाएँगे, ऐसे करके किया जाता है। अब ऐसा करें अगर स्कूल के अंदर कि एक ही टीचर है, इसको ही बोल दिया आप मैथ्स भी सिखाओ, साइंस भी सिखाओ, each and every chapter, each and every subject आप सिखाओ, तो ये कैसे पॉसिबल हो पाएगा, है ना। तो <coughs> वैसे यहाँ पर भी किया जाता है। चलो महानगर पालिका का प्रशासन, तो महानगर पालिका आयुक्त महानगर पालिका का प्रशासनिक प्रमुख होता है। आपसे पूछा जाएगा कि महानगर पालिका का प्रशासनिक प्रमुख कौन होता है, तो महानगर पालिका आयुक्त होता है। ठीक है, और महानगर पालिका द्वारा लिए गए सभी निर्णयों का कार्यान्वयन आयुक्त करता है। कौन करता है? महानगर पालिका द्वारा जो भी निर्णय लिए गए हैं उनको इम्प्लीमेंट करने का काम कौन करता है भैया? तो ये आयुक्त करते हैं, आयुक्त, महानगर पालिका आयुक्त। ठीक है, जैसे महानगर पालिका के महानगर पालिका ने यदि क्या सोचा है, यदि इन्होंने प्लास्टिक की थैलियों यानी कि कैरी बैग के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है तो उसका प्रत्यक्ष कार्यान्वयन कौन करेगा? तो जो आयुक्त है ना महानगर पालिका का, वो करेगा। वो इसके लिए प्रयास करेगा कि कैसे जो प्लास्टिक की थैलियाँ उसको बंद करवाया जाए, लोगों से अपील करके कि प्लास्टिक की थैलियों का कम से कम यूज करें क्योंकि ये हमारे एनवायरनमेंट को नुकसान पहुँचा रहा है, ये सारी चीजें बोल करके। ठीक है, वह महानगर महानगर पालिका के वार्षिक आय व्यय का बजट भी तैयार करता है, ठीक है, कि हमें मतलब हमारा ये पूरे साल में कितना पैसा आया, ठीक है, कितना खर्चा हुआ, ओके, और कितना हम अगले साल और खर्चा करने वाले, कौन कौन सी सुविधा में, ये सारी चीजें वो तैयार करता है। और वह महानगर पालिका की सर्वसाधारण सभाओं में उपस्थित रहता है, सारी जितनी भी जितनी भी सभा है, चाहे वो साधारण या फिर विशेष, सभी में वो उपस्थित रहता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, हम्म। चलिए आगे चलते हैं। हम्म, हम्म, हम्म। यहाँ पर देखो आप लोगों से कुछ बोला गया है, आप ये करके अपने स्कूल में देख सकते हो कि आप ना कुछ लड़कों एवं लड़कियों की समितियाँ बना दो, ठीक है, और फिर इस पर आप ना ये विचार विमर्श करके प्रतिवेदन तैयार करो कि कक्षा में सुविधाएँ कौन कौन सी है, कौन कौन सी नहीं है, आप बनाओ और बताना अपने टीचर्स को। कक्षा में छोटा ग्रंथालय बनाया जाए, एक लाइब्रेरी बना दी जाए और खेल प्रति-, प्रतियोगिताओं का आयोजन भी किया जाए। मान लीजिए आपके स्कूल में, किसी के स्कूल में अब स्पोर्ट्स नहीं होते, अब बच्चे चाहते हैं कि स्पोर्ट्स हो, तो क्या करेंगे, वो पूरी समितियाँ बनाइए और फिर सोचिए हमारे स्कूल में अरे स्पोर्ट्स नहीं होता, करवाना चाहिए खेल, है ना, खेल तो हमारे लिए अच्छा होता है, तो आप इसके लिए जाएँगे हेडमास्टर जी के पास, कहेंगे, समझ में आ रहा है। तो जैसे आपने यहाँ पर समिति बना करके काम किया, वैसे ही जो अलग-अलग समितियाँ हैं वो ऐसे काम करती हैं हमारी, अ, हमारे विकास के लिए, ठीक है। क्या तुम जानते हो, आओ बच्चों इसको भी जरा पढ़ ले, इसमें भी ना कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट जानकारी रहती है, तो इसीलिए एक आध बार पढ़ लेना चाहिए। तो कुल जनसंख्या में स्त्रियों का अनुपात लगभग आधा है, ठीक है, और फिर भी राजनीति में स्त्रियों का अभाव हमें दिखाई देता है। और अपने दैनिक कामकाज में महिलाएँ भोजन, ईंधन, जल जैसे अनेक कार्य करती रहती हैं, बिल्कुल सही है, परंतु इन कार्यों के बारे में निर्णय लेने में उनका कोई योगदान नहीं होता। मतलब <clears throat> यहाँ पर जो लिखा है ना प्यारे बच्चों, होता है पर ज्यादा नहीं होता। अभी महिलाएँ भी फैसला लेने लगी हैं अपने हिसाब से। महिलाएँ घर में पानी का उपयोग सावधानी से करती हैं, परंतु पानी की समस्या पर विचार विमर्श करने में उनका कोई सहभाग नहीं होता है। बिल्कुल सही है, हम लोग पानी का उपयोग करते हैं, मतलब अच्छे से करते हैं, परंतु पानी का जो ये निर्णय लेना होता है वो पुरुष लोग ही अगर देखा जाए तो ज्यादा करते हैं। स्थानीय शासन व्यवस्था में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया गया है, जिससे ऐसे महत्वपूर्ण विषयों और समस्याओं का हल निकालने हेतु महिलाओं को अवसर प्राप्त हो। ठीक है, देखो स्थानीय शासन व्यवस्था में ना महिलाओं को 50% का आरक्षण दिया गया है, ठीक है, 50% का। चलो बच्चों आगे बढ़े। आगे क्या दिया गया है कि नीचे दी गई सूची में से महानगर पालिका के कार्य ढूंढो और उनकी एक सूची तैयार करो। चलो अब ये काम आपको करना है। यहाँ पे कुछ सूची दी गई है, आपको देखना है कि महानगर पालिका के क्या-क्या कार्य हो सकते हैं और महानगर पालिका के आय के स्रोत क्या-क्या है प्यारे बच्चों। तो देखो ये है आवास कर, वित्त कर, ठीक है, जल कर, व्यवसाय कर, आप अगर कुछ व्यवसाय कर रहे हो आपको टैक्स देना पड़ता है, मनोरंजन कर, ऋण पत्र और राज्य शासन द्वारा प्राप्त अनुदान, ये सारी चीजें, ठीक है। चलो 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 आगे चले।
अच्छा चलो चलो, यहाँ पे हम देखते हैं। देखो, आपको ये कैसा लगेगा अगर आपने ये सुना कि आपके नगर में ना अभी मेट्रो शुरू होने वाला है, आप तो एकदम खुश हो जाओगे, ठीक है? आपके नगर में मेट्रो शुरू होने वाली है या फिर चौबीस मंजिला इमारत बनाने की अनुमति मिल मिल गई है तो भी हम खुश हो जाएँगे। और प्रत्येक प्रभाग यानी वार्ड वार्ड में उद्यान एवं मनोरंजन का केंद्र का निर्माण किया जाने वाला है। बगीचे और गाड़ियाँ धोने के लिए स्वच्छ जल का उपयोग करने वालों पर कार्यवाही की जाएगी। यानी बगीचे और जो उनकी गाड़ियाँ हैं उसको जो धोने के लिए जो लोग स्वच्छ जल, शुद्ध पानी का उपयोग करते हैं, उनके ऊपर कार्यवाही की जाएगी। सही बात है ना? गीला कचरा अपने ही परिसर में ही रिसाना अनिवार्य कर दिया गया। तो सारी अच्छी बातें हैं। तो जब हम ये सारी बातें बातें सुनेंगे तो हमें तो बहुत खुशी होगी। ये सारी योजनाएँ तो आनी चाहिए ना हमारे यहाँ पर। ठीक है प्यारे बच्चों, फिर वरिष्ठ नागरिकों के लिए वृद्धा आश्रम का निर्माण किया जा रहा है। ये मतलब जो भी बूढ़े लोग हैं उनके लिए, जैसे बूढ़े लोग होते हैं ना, क्या होता है कि कभी कभी मान लो उनके बेटे बेटे कभी नहीं होते हैं या फिर होते भी हैं तो वो लोग रखना नहीं चाहते हैं, तो ये उन लोगों के लिए सुविधा हो जाएगी। जो रोड वोड पे रहते हैं बूढ़े लोग तो वो उसमें रह सकते हैं, ठीक है, वृद्धाश्रम बनाएँगे तो ठीक है। चलो बच्चों आगे बढ़े, आगे चलते हैं। आगे कुछ वैसे है नहीं, बस यहाँ पर ये जो चार्ट दिया गया इसको एक बार हम पढ़ लें और फिर उसके बाद इसको कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है। और कुछ है नहीं। अब यहाँ पे प्रश्न और उत्तर आ जाएगा। चलिए, स्थानीय शासन संस्थाएँ नगरीय वाले में देख लेते हैं। देखो, एक तो नगर पालिका होती है, ये ग्राम नगर पंचायत, और तीसरी यहाँ पे महानगर पालिका। तो सबसे पहले यहाँ पर हम नगर पंचायत के सदस्यों की जरा बात कर लेते हैं। तो इसमें न्यूनतम नौ होने चाहिए, अधिकतम पंद्रह। यहाँ पर न्यूनतम सत्रह, अधिकतम अड़तीस। जनसंख्या के आधार पर कुल सदस्य संख्या निश्चित की जाती है। इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि इसमें सदस्यों की संख्या जनसंख्या के आधार पर की जाती है। मतलब सदस्यों की जो संख्या है वो कैसे निश्चित किया जाता है, तो जनसंख्या के आधार पर किया जाता है, ठीक है। इसमें याद रखना न्यूनतम कम से कम सत्रह, ज्यादा से ज्यादा अड़तीस हो सकता है, और ये न्यूनतम नौ अधिकतम पंद्रह हो सकता है। पदाधिकारी देखो, इसमें देखा जाए तो अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, इसमें भी अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, इसमें महापौर और उपमहापौर होते हैं। अधिकारी की बात करेंगे, इसमें कार्यकारी अधिकारी होते हैं, इसमें मुख्य अधिकारी और इसमें आयुक्त होते हैं। महानगर पालिका आयुक्त बताया था ना आप लोगों को, इसमें मुख्य अधिकारी, इसमें कार्यकारी अधिकारी, ठीक है। तो ये सदस्यों की संख्या बहुत जरूरी है याद रखना, आपसे पूछा जा सकता है। जैसे हमने यहाँ पर देखा था ना, मैं अगर आपको दिखाना चाहूँ, आओ भाई आओ, देखो इधर, हम्म ये देखो, इसमें हमने सदस्यों की संख्या देखी थी ना हमने तीसरे वाले पार्ट में कि स्थानीय शासन संस्थाएँ में देखो ग्राम पंचायत होता है, इसमें न्यूनतम सदस्य कितने होते हैं सात, इसमें अधिकतम सत्रह, न्यूनतम पंद्रह, अधिकतम पैंतालीस, देखा था ना, इसमें पचास और पचहत्तर, ठीक उसी प्रकार से ये भी याद रख लेना, ओके। चलो, तो यहाँ पर जो आपका पार्ट है प्यारे बच्चों ये होता है समाप्त, ठीक है। हमें बस इसमें यही चीजें पढ़नी थी। और चलिए अभी इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को ये जो पार्ट है वो बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। फिर भी कुछ भी डाउट है तो मुझे आप जरूर पूछ सकते हैं।